हाय एवरीवन, मैं हूँ रेनू और आज आपका Gokul Kitchen में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
और आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ ना, आपके बहुत सारे पैसे बचाने वाले हैं। जी हाँ गाइस, बहुत सारे पैसे आपके बचेंगे, क्योंकि आप जो बाहर से प्रीमिक्स लेकर आते हैं ना, वो आपको two fifty two eighty rupees K G मिलता है। पर आप अगर घर में होममेड ऐसा प्रीमिक्स बनाकर रेडी करेंगे ना, तो आपको साठ से सत्तर रुपये के जी में आराम से ये प्रीमिक्स बनाकर रख सकते हैं। छः महीने से साल भर तक स्टोर कर सकते हैं और जब जी चाहा उठाया और बना लिया फटाफट। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो मैंने लिया है एक कप मैदा और डायरेक्ट मैं इसे ग्राइंडर जार में ही डाल रही हूँ। और हाफ़ कप लिया है मैंने पाउडर शुगर, आप इसकी जगह खड़ा शुगर का भी यूज़ कर सकते हैं। वन थर्ड कप लिया है मैंने मिल्क पाउडर और टू टेबल स्पून डालना है आपको कोको पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून डालना है आपको नींबू का फुल मीन साइट्रिक एसिड और हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर और हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा आपको डालना है। बेकिंग पाउडर आप वन फोर्थ डाल सकते हैं और एक्स्ट्रा सकते हैं। और ये देखिए मैंने मिक्सर में अच्छे से मिक्स कर दिया और रेडी हो गया आपका homemade premix. तो है ना कितना आसान Chocolate Premix बनाना। और बहुत सारे मैसेज आए थे, बहुत सारे कमेंट आए थे कि मैम जल्दी बताइए, I can't wait. तो मैं आप लोगों के लिए लेकर ऐसी रेसिपी आ गई हूँ जो आपके बहुत सारे पैसे तो बचाए गए और आपको बनाने में मज़ा भी आएगा कि जब चाहा उठे और फटाफट से निकाला, बनाया, बेक किया और फटाफट से आइसिंग कर लिया। विदाउट आइसिंग भी खा ली तो भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अब मैं इसे बनाकर भी दिखा देती हूँ, क्योंकि फिर बहुत सारे कमेंट ऐसे आते हैं कि मैम आपने सिर्फ बनाया है, सिर्फ प्रीमिक्स बना के दिखाया, बताया नहीं, तो क्या सच में ये बनता है? तो आज मैं आपको बता बना के भी बता देती हूँ। तो ये देखिए मैंने एक कप लिया है पूरा अच्छे से नाप के, फुल नापा है मैंने प्रीमिक्स और हाफ़ कप से थोड़ा सा कम लगेगा इसमें पानी। तो मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ और इसे मिक्स कर रही हूँ। तो आप भी थोड़ा थोड़ा ही पानी मिक्स कीजिए और अच्छे से मिक्स कीजिए, मीन्स डाल के मिक्स कीजिए, सॉरी। और फिर इसमें हम लास्ट में थोड़ा सा ऑयल डालने वाले हैं, मतलब वन टीस्पून के बराबर इसमें ऑयल जाएगा और आपका रेडी हो जाएगा बहुत ही कम खर्च में बनने वाला ऐसा प्रीमिक्स। और आपको बहुत ही सटीक सी रेसिपी मिली है, आपको कलर बहुत बढ़िया आएगा आपकी Chocolate Premix का। अगर आप टू टेबल स्पून से ज़्यादा डालते हैं तो थोड़ा सा डार्क और कलर अगर आप चाहते हैं तो, तो थोड़ा सा और एक्स्ट्रा डाल दीजिए, मीन्स एक टेबल स्पून और डाल दीजिए इसमें कोको पाउडर, ताकि कलर आपके केक का बहुत ही अच्छा आए। और लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है कि डार्क वाली कोको पाउडर यूज़ करनी है और अच्छे ब्रांड का कोको पाउडर आपको यूज़ करनी है, ताकि आपकी कलर बहुत बढ़िया है। नहीं तो ऐसे बाहर लूज़ लेंगे ना तो उसका कलर अच्छा नहीं आता है। तो ये देखिए मैंने केक टिन को अच्छे से ग्रेस कर लिया है और इसमें मैं पोर कर लूँगी अपना केक बैटर। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो ना तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ताकि बहुत सारी ऐसी वीडियो मैं आप लोग के लिए लेकर आने वाली हूँ जो आपके बहुत ही काम के हैं, बहुत ही हेल्पफुल है और आपको बहुत कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें सीखने को मिलेंगी जो आपको कहीं और नहीं मिलेंगी।
मीन्स जुगाड़ वाली चीज़ें आपको बहुत ही मिलने वाली हैं। कम से कम खर्च में आप कैसे क्या बना कर रेडी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने तवा पे बहुत ही दिन से मैं बेक कर रही हूँ, नमक का यूज़ किया, उस पर रखा है स्टैंड और उसके ऊपर रख दिया मैंने अपना केक टिन और भगोने से ढक दिया है। उसके ऊपर कुछ भी ऐसा भारी चीज़ रख दीजिए, आपको 30 से 35 मिनट या 25 से 30 मिनट लग जाएंगे आपको ये केक बेक होने में। और आप टूथपिक से ज़रूर चेक कीजिए, टूथपिक नहीं है तो नाइफ़ से चेक कर लीजिए। अगर क्लीन निकलती है तो समझिए आपका केक रेडी है। मैंने निकाल लिया है और देखिए सरफेस ऊपर की कितनी चिकनी बनी है। मैं इसे थोड़ी देर ठंडा कर लेती हूँ और उसके बाद मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो देखिए ठंडा हो गया है। पहले आपको साइड में अच्छे से स्क्रैप करना है नाइफ़ से, उसके बाद ही आप इसे निकालिए। ये देखिए निकल गई। अब इसे एक दो थप्पड़ ऐसे थपथपाना पड़ेगा इसकी पीठ, फिर ये बाहर निकल जाएगी। ये देखिए निकल गई बाहर। और थोड़ा सा भी ये गर्म ही है, मैं थोड़ा सा इसे और ठंडा कर लेती हूँ, उसके बाद दिखाती हूँ। ये देखिए थोड़ी ठंडी और हो गई है और कितने अच्छी, कितनी सॉफ्ट बनी है आप देख सकते हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट है। तो आप ये बनाइए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और हाँ, अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप फॉलो कर लीजिए। अगर मेरी वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप मुझे वहाँ पे पूछ सकते हैं। और ये देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है, मैं इसे कितना भी मोड़ लूँ ये वापस अपनी शेप में आ ही जाएगी। ये देखिए, और ऐसे प्रेस करके आपको कोई नहीं दिखाएगा जैसे मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए कितनी अच्छी, कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। तो आप ये ज़रूर बनाइए, आपकी भी केक ऐसे ही बनेगी और आप इसे अच्छी आइसिंग कर सकते हो। ये देखिए मैं जब अपने फिंगर को इसके अंदर दबा रही हूँ ना तो ये वापस अपनी शेप में आ रही है। देखिए आप ध्यान से देखिए, मैं इसे कितना ज़ोर से प्रेस कर रही हूँ और ये वापस अपनी शेप में ऊपर आ जा रही है। ये देखिए, है ना जादू। तो आप ये homemade premix ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज जो मैंने आपको रेसिपी बताई है वो आपको कैसी लगी। और अगर पसंद आए तो प्लीज़ अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी ऐसी homemade premix बनाएं और अपने बहुत सारे पैसे बचाएं। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो भी आपके बहुत ही काम की है, बहुत ही हेल्पफुल है। तो नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे करके क्लिक करना है ताकि मेरी वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं। Bye bye, thank you so much.